shaheen bagh जिस संसदीय क्षेत्र के सांसद गौतम गंभीर हैं और इसीलिए आज हमने उनसे shaheen bagh के धरने को लेकर कुछ सीधे सवाल किए। गौतम गंभीर, खबरदार में आपका स्वागत है। सबसे पहले तो यह बताइए कि सत्तर दिन होने को आ रहे हैं, shaheen bagh का मामला सुलझा नहीं, ऐसा लग रहा है कि उनकी जिद है तो सरकार की भी जिद है और जिद से समाधान निकलेगा नहीं।
देखिए, सरकार ने बहुत बार क्लैरिफाई कर दिया, प्रधानमंत्री जी ने क्लैरिफाई कर दिया है, गृह मंत्री जी ने क्लैरिफाई कर दिया है कि जिस चीज़ के लिए आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो चीज़ नागरिकता देने का कानून है, नागरिकता लेने का कानून नहीं। अगर आपको लग रहा है कि एनआरसी आने वाले, वो हमारे प्रधानमंत्री जी ने क्लैरिफाई कर दिया कि एनआरसी के बारे में इवन अभी तक तो डिस्कशंस भी स्टार्ट नहीं हुई है। और प्लस गृह मंत्री जी ने ये बोल दिया है कि आप अपनी डेलीगेशन भेजिए, आप अपनी टीम को भेजिए, वो आपको दो या तीन दिन में समय देने के लिए राज़ी हैं। कम से कम मेरे देखते देखते उन्होंने कम से कम पचास या साठ बार ये चीज़ क्लैरिफाई कर दी है, CAA के बारे में बोल दिया है कि किसी भी हिंदुस्तानी को, हिंदुस्तानी नागरिक को डरने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, ये नागरिकता, उनकी नागरिकता नहीं छीनी जाएगी। तो देखिए, इससे ज़्यादा क्लैरिफाई मुझे नहीं लगता कोई भी और कर सकता है।
नहीं, पर वो लोग कह रहे हैं कि सामने आके क्लैरिफाई कर दीजिए।
आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा, आपको सरकार पे ट्रस्ट करना पड़ेगा, सरकार आपने ही बनाई है।
नहीं, आ,
हाँ जी,
आप ईस्ट दिल्ली के सांसद हैं, वाकिफ होंगे आपकी आपकी कंस्टिट्यूएंसी के लोगों को कितनी अधिक परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, दक्षिण दिल्ली के लोग अलग, तो लोग किसकी तरफ देखें कि उनकी सहूलियत मुहैया होगी?
देखिए, कहीं ना कहीं वो बहुत अनफॉर्चुनेट है और मैं बिल्कुल मानता हूँ कि अनफॉर्चुनेट है। जैसे मैंने आपको बोला है कि अल्टीमेटली देखिए, सरकार आपकी ही चुनी हुई सरकार है, सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि आपके डाउट्स क्लियर करने की। सरकार, गृह मंत्री जी ने, प्रधानमंत्री जी ने ये डाउट्स क्लियर करने की पूरी कोशिश करी है। कहीं ना कहीं आपको भी सेंसिबल तरीके से सोचना पड़ेगा, सेंसिबल तरीके से देश के बारे में सोचना पड़ेगा और आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। सरकार की जिम्मेदारी है कि सबकी, सबके जो भी डाउट्स हैं उनको क्लैरिफाई करने के लिए। और मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि ये जो भी चीज़ हो रही है, जिस भी तरीके से हो रहा है, ये कहीं ना कहीं पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। I think आप अपनी टीम भेजिए, आप अपने डाउट्स क्लैरिफाई कराइए, because ultimately कभी ना कभी तो इसका सोल्यूशन निकलना बहुत ज़रूरी है।
पर
सुप्रीम कोर्ट ने भी अभी मीडिएटर्स भेजे हैं, आप उनके भी बारे में बात सुनना नहीं चाहते, तो कभी ना कभी कहीं ना कहीं किसी ना किसी को तो सोल्यूशन निकालना पड़ेगा।
नहीं, पर ये सच तो ये भी है ना कि लोगों की
और सरकार ने अपनी तरफ से बिल्कुल क्लैरिफाई कर दिया कि जो भी CAA को लेके जो भी आ, मुद्दे हैं,
नहीं तो दोनों तरफ के रुख की बात है ना, लेकिन रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़ गया है लोगों के, कब तक इंतजार करेंगे लोग, अंतहीन हो गया है ये।
देखिए समाधान दोनों तरफ से निकलेगा। हमारे गृह मंत्री जी ने ऑटोमेटिकली ऑलरेडी बोल चुके हैं कि आप बात करने आइए और वो टाइम देने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको भी तो उनको भी तो वो स्टेप लेना बहुत ज़रूरी है। सुप्रीम कोर्ट ने मीडिएटर्स भेज दिए, आप अपनी टीम हर हर प्रोटेस्ट में डेलीगेशन जाती है, सरकार से बात करती है और फिर अल्टीमेटली सोल्यूशन निकलता है। अगर आप अपनी टीम भी भेजने के लिए राज़ी नहीं है तो कहीं ना कहीं आप वो सोल्यूशन चाहते ही नहीं है। सोल्यूशन चाहने के लिए तो आपको भी हाथ बढ़ाना पड़ेगा। सरकार बिल्कुल राज़ी है, गृह मंत्री जी बिल्कुल राज़ी हैं, इससे ज़्यादा सरकार क्या जिम्मेदारी ले। तो दूसरी तरफ से आपको भी तो कहीं ना कहीं एक स्टेप सरकार उठाएगी, दूसरा स्टेप आप उठाइए, तभी इसका सोल्यूशन निकलेगा। और हर पार्लियामेंट जैसे प्लेटफॉर्म पे हमारे गृह मंत्री जी ने सॉर्ट आउट कर दिया या फिर क्लैरिफाई कर दिया है कि CAA किसी की नागरिकता लेने का कानून नहीं है।
नहीं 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 मिल, मिलने पहले भी गए थे जी, प्रोटेस्टर्स कह रहे हैं कि हम पहले भी गए थे, लेकिन
मैं बार बार ये रिपीट करूंगा because यही सच्चाई है, नागरिकता देने का कानून है। तो आपको बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। जहां तक कि मुस्लिम्स की बात आती है, हमारे गृह मंत्री जी ने यह भी बोला है कि केस टू केस बेसिस पे मुस्लिम्स को भी कंसिडर किया जाएगा। तो इसके बाद मुझे नहीं लगता कि क्या क्या रह गया क्लैरिफाई करने के लिए।
जी प्रोटेस्टर्स मिलने पहले भी गए थे, लेकिन आप ये आश्वासन दे रहे हैं कि अगर प्रतिनिधिमंडल जाए, नियम अनुसार जाए तो गृहमंत्री मिलेंगे शाहीन बाग के प्रोटेस्टर्स से?
वो एब्सोल्युटली, ये हमारे गृह मंत्री जी ने आई थिंक बिल्कुल क्लैरिफाई कर दिया कि अगर आप अपनी डेलीगेशन को भेजते हैं तो बिल्कुल वो दो दिन में समय समय देने के लिए रेडी हैं। कम से कम आप बना के भेजे तो सही, तभी सोल्यूशन निकलेगा इसका। इससे पहले भी कई प्रोटेस्ट हुए हैं, हमेशा डेलीगेशन ही जाके बात करती है ये, चाहे वो अन्ना हजारे मूवमेंट हो उसमें भी टीम्स जाके बात करती है। ये ऐसा नहीं हो सकता कि आप ये बोलें गृह मंत्री जी को कि हम सब मिलकर, हम सब इकट्ठे आपके सामने आपसे बात करने आएंगे। आई थिंक अल्टीमेटली वो गृह गृह मंत्री जी हैं, आप ही के गृह मंत्री हैं।
जी।
आप अपने जो जो इंपॉर्टेंट लोग हैं उनकी टीम भेजिए और जो भी आपके डाउट है वो उनकी जिम्मेदारी है क्लैरिफाई करना।
बहुत शुक्रिया गौतम गंभीर हमसे बातचीत करने के लिए। तो वैसे सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी तरफ से यह स्पष्ट किया हुआ है कि आपके पास अधिकार है कि आप विरोध करें, लेकिन दूसरों के किसी सड़क को इस्तेमाल करने का अधिकार या उनकी सहूलियतों से बड़ा यह अधिकार नहीं हो सकता।